नमस्कार दोस्तों, Puja Path Rashmi Ke Sath channel में आप सबका स्वागत है। तो सप्ताह का प्रत्येक दिन किसी न किसी भगवान को समर्पित होता है। सोमवार का दिन भगवान शिव जी को समर्पित है। इस दिन भगवान शिव की विधि विधान से पूजन करें तो उनका आशीर्वाद आप सबको प्राप्त होता है। उनका विधि विधान से पूजन करने के साथ साथ आप उनका एक लोटे जल से अभिषेक कराएं तो जो आपकी मन की इच्छा है, जो मनोकामना है, वो पूर्ण होती है। भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए सोमवार के दिन यदि कुंवारी कन्याएं व्रत रखती हैं तो उन्हें मनचाहा वरदान प्राप्त होता है। शिव जी बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं, इसी वजह से उन्हें भोलेनाथ भी कहा जाता है। शिव जी मात्र जल और बेलपत्र से ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों को मनचाहा वरदान देते हैं। भगवान शिव को प्रसन्न करने और उनकी कृपा पाने के लिए सोमवार को के दिन आप कुछ उपाय कर सकते हैं जो मैं आपको बता रही हूँ। यदि आप घर में सुख शांति और खुशहाली चाहते हैं तो सोमवार के दिन शिव जी को घी, शक्कर और गेहूं के आटे का बना भोग लगाएं। ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको क्या बात बता रही हूँ और वो आप उपाय कर सकते हैं। अगर आप घर में सुख शांति और खुशहाली चाहते हैं तो आपको क्या करना है, शिव जी को घी, शक्कर और गेहूं के आटे का कोई भी आपको उसका भोग बनाना, चाहे आप आटे का हलवा बना सकते हो या उसकी पूड़ियाँ बना सकते हो या फिर आप उसकी पुए बना सकते हो। वो बनाकर आपको उनका भोग लगाना है और आरती करें और इससे आपके घर में खुशहाली बनी रहेगी। दूसरा उपाय क्या करना है, सोमवार के दिन दही, सफ़ेद वस्त्र, दूध और शक्कर का दान बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। किन किन चीज़ों का दान? दही, सफ़ेद वस्त्र, दूध और शक्कर का दान बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। इन चीज़ों का दान करने से देवों को देव महादेव अपने भक्तों पर बहुत जल्दी प्रसन्न होते और आपको मनचाहा वरदान प्राप्त होता है। तीसरा उपाय है, आप बहुत मेहनत कर रहे हैं और यदि आपको धन की कोई कमी है, फिर गरीबी जैसी समस्या का सामना आपको करना पड़ रहा है, तो आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जा रहे हैं, तो आपको सोमवार के दिन शिव रक्षा स्त्रोत का पाठ करना है। क्या करना है आपको? शिव रक्षा स्त्रोत का पाठ करना है। यह आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगा। अगला उपाय है, यदि आप सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ को क्या अर्पित करना है आपको, किस दिन? सोमवार के दिन भोलेनाथ को आपको अक्षत, चंदन, धतूरा, दूध, आक, गंगा जल और बेलपत्र आदि चढ़ाना चाहिए। क्या करना है आपको? भोलेनाथ को कौन कौन सी चीज़ें अर्पित करनी है? अक्षत, चंदन, धतूरा, दूध, आक, गंगा जल और बेलपत्र। इससे भगवान शिव प्रसन्न होकर आपको अपना शुभ आशीर्वाद प्रदान करते हैं। यदि किसी जातक का चंद्रमा कमजोर है तो उसे चंद्र दोष का प्रभाव करने के लिए उसका प्रभाव कम करना है तो आपको क्या करना है? सफ़ेद वस्त्र धारण करना है। इसके अलावा माथे पर चंदन का तिलक लगाकर घर से निकलना। जब भी आप घर से निकलने वाले हो तो आपको क्या करना है? माथे पर चंदन का तिलक लगाना है और सफ़ेद वस्त्र धारण करना है, तभी आपको बाहर निकलना है। इससे आपका क्या होगा? चंद्र दोष का प्रभाव कम हो जाएगा और आपका चंद्रमा जो कमज़ोर है वो मजबूत हो जाएगा। अगला उपाय है, सोमवार के दिन रुद्राभिषेक करना बहुत ही उत्तम माना जाता है। अलग अलग कामना के लिए शिव को अलग अलग चीज़ों का अभिषेक कराएं। शिवलिंग पर घी से अभिषेक करने से संतान सुख प्राप्त होता है। वहीं गंगा जल से अभिषेक करने पर दुखों और पापों का नाश होता है और उससे मुक्ति मिलती है। अगला उपाय है, आर्थिक स्थिति में सुधार करना चाहते हैं तो सोमवार के दिन शिवलिंग को क्या करना है? गन्ने के रस से अभिषेक कराना है। इससे भोलेनाथ बहुत ही जल्दी प्रसन्न होकर आपकी मनोकामना की पूर्ति करेंगे। पितृदोष के लिए आपको क्या करना है? शिव मंदिर में दीपदान करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इस दिन कच्चे चावल में काला तिल मिलाकर दान करने से पितृदोष दूर हो जाता है। क्या करना है आपको? शिव मंदिर में दीपदान करना है, कच्चे चावल और काला तिल मिलाकर। इससे आपके पितृदोष का दूर जो होगा वो दूर होगा। इस दिन शिव मंत्र ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। इससे शिव मंदिर में रुद्राक्ष अर्पित करें। इससे वैवाहिक जीवन सुखमय होता है। तो इस तरह से मैंने आपको सोमवार के दिन कौन से उपाय करना जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत वो बताया। कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं।